दोस्तों फिछले वीडियो में हमने सिखा कि Grow App में अपना Demet Account कैसे Open करते हैं आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप Grow App के Wallet में पैसे Add कर सकते हैं अपने Bank Account से तो आज के इस वीडियो को आप पूरा लाज तक देखते रहेगा चलिए आज के वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले मैं Grow application को open करूँगा इसके बाद यहाँ पर fingerprint इंटर करूँगा अभी आपको simply करना क्या है यहाँ पर right corner में आपको आपका photo या फिर आपका logo दीख रहा होगा simply आपको यहाँ पर अपने logo पर click कर लेना है इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं add money का option आगे है आपके सामने simply आपको यहाँ पर add money पर click कर लेना है जैसे यह आप यहाँ पर click करेंगे आपको यहाँ पर amount इंटर करने के लिए बोलेगा आप जितना भी amount अपने bank account से कटवा करके यहाँ पर add करना चाते हैं तो चलिए मैं 5000 रुपए add करना चाता हूँ wallet में तो 5000 रुपए enter किया अब आप यहाँ पर देख सकते हैं more options पर click करूँगा इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं Google Pay के थुरू आप payment कर सकते हैं या फिर phone पे के थुरू आप यहाँ पर payment कर सकते हैं या फिर आप किसी भी other UPI apps जैसे Amazon Pay ओगे रहा के थुरू या फिर किसी भी UPI ID के थुरू आप यहाँ से payment कर सकते हैं bank, transfer, NFT, IMPS किसी के भी थुरू आप payment यहाँ पर कर सकते हैं तो चलिए मैं phone pay के थुरू करूँगा add money पर click कर लेता हूँ simply add money पर click करेंगे इसके बाद आपको redirect कर देगा phone paper यहाँ से आपको send पर click कर लेना है simply जैसे आप send पर click करेंगे आपको अपना UPI pin इंटर करने के लिए बोलेगा phone pay का आपको यहाँ पर अपना UPI pin इंटर कर लेना है इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका payment successfully complete हो चुका है यानि कि यह 5000 रुपए आपके grow app के wallet में transfer हो गया है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका 5000 रुपए add हो चुका है simply आपके bank account से भी पैसे कट चुके हैं और payment successfully का message आ गया है अब आपको simply यहाँ पर done पर click कर लेना है चलिए हम यहाँ पर done पर click कर लेते हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का page आया है इसको एक बर और back कर लेना है अब आप यहाँ पर देख सकते हैं 5304 रुपए हो गया है एक बर और back कर लेते हैं अब इस वालेट में पैसे एड करना कितना असान है अब इस वालेट में पैसे एड कर लेने के बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी कंपनी के सेर को ग्रो एप की मदद से buy कर सकते हैं और कैसे sell कर सकते हैं तो नेस्ट वीडियो ग्रोव एप में सेयर को बाय करना और सेल करना ठीक है अगर आपको इस वीडियो इस रिएटेट कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्षिन में पूछ सकते हैं अगर आपने अभी तक ग्रोव एप पर अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो नीचे किसी नए वीडियो में टनाय टॉपिक के साथ अब तक लिए जय हिंद जय भारत